Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. आज की इस क्लास में हम लोग समझने वाले हैं qualitative And Quantitative Research। इन दोनों का मतलब क्या है, इन दोनों ही Research के बीच डिफरेंस क्या है, उसके साथ ही qualitative Research में कौन सी Research आती हैं एंड Quantitative Research में कौन-कौन से Research के टाइप्स आते हैं, उन सारी चीज़ों को हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक देखने में छोटा लगता है बट, बट इसी टॉपिक से, इस छोटे से ही टॉपिक से आपके UGC NET exam में 4 से 5 क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं अलग-अलग तरीके से। तो एनटीए किसी भी तरीके से क्वेश्चन को मॉडिफाई करके दे दे, अगर आप लोगों को इस टॉपिक की अच्छे से समझ है, आप जानते हो कि qualitative And Quantitative Research के बीच डिफरेंस है क्या, तो आप लोग कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आप लोग डील कर लोगे। और उसके साथ ही UGC NET paper 1 जो आपका Research Aptitude यूनिट है, उसमें हम लोग काफ़ी सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। Research का meaning, characteristics, steps of research, types of variable, independent and dependent variable क्या होता है, हाइपोथेसिस का क्या मतलब है, कितने टाइप की हाइपोथेसिस होती है, type 1 and type 2 error क्या होता है, ये सारे टॉपिक्स हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो अगर आप लोगों ने ये क्लासेस नहीं देखी हैं तो मैं प्लेलिस्ट बना दी है मैंने, उसका लिंक मैं नीचे आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। उसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि अभी हाल ही में हमने UGC NET paper 1 2022 exam से रिलेटेड 100 क्वेश्चन की previous year question series complete की है। 6 क्लासेस में हमने 100 क्वेश्चंस कवर किए हैं और आधा घंटे की एक क्लास होगी मैक्सिमम। उन क्लासेस को आप लोग ज़रूर देखना। 6 क्लासेस हैं और उसमें 100 क्वेश्चंस कवर किए हैं हमने। एक एक क्वेश्चन को डीपली स्टडी किया है, अच्छे से अंडरस्टैंड किया है एक एक ऑप्शन को। तो उन क्लासेस को आप लोग बिल्कुल मिस मत करना। और इस चैनल पर आपको हर एक टॉपिक की फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं। तो अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन किसी भी क्लास का आपका मिस ना हो, टाइम पर आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके। Telegram Group भी आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप पीडीएफ चाहते हो आज की इस क्लास की या बाकी क्लासेस की तो आप लोग Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। चलिए अब क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे qualitative Research। तो देखो, किसी भी टॉपिक को जब आप पढ़ते हो तो आप जो उसका नाम है, जो उस टॉपिक का नाम है, उससे आप चीज़ों को अगर कनेक्ट करोगे ना तो आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा किसी भी टॉपिक से रिलेटेड। यहाँ लिखा हुआ है qualitative Research। Qualitative किससे मिलकर बना है? क्वालिटी से। क्वालिटी का क्या मतलब होता है? गुण। और देखो, किसी भी व्यक्ति के आप गुणों का कब पता लगाते हो, उसके बारे में कब पता चलता है आपको? जब आप उसके साथ रहते हो, उसको एक्सप्लोर करते हो, ज़्यादा से ज़्यादा जानते हो, जब आपको इन डेप्थ नॉलेज होती है उस व्यक्ति के बारे में, तब आपको उसकी क्वालिटीज़ का पता चलता है, गुणों और अवगुणों का पता चलता है। ऐसे ही qualitative Research जो होता है उसमें हम इन डेप्थ स्टडी करते हैं और qualitative Research में जो डेटा होता है वो हमें क्वालिटी बताता है चीज़ों की। तो qualitative Research आप लोगों को नेम से याद रखना है, ठीक है, जिसमें कि हम इन डेप्थ स्टडी करते हैं किसी भी टॉपिक के बारे में, चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जानने की और समझने की कोशिश करते हैं। तो exploration, understanding, in depth study, ये सारे ही किस चीज़ में आएंगे? Qualitative Research में।
Qualitative research is used to gain an understanding of human behaviour, intentions, attitude, experience etcetera. यानी जो गुणात्मक शोध है उसका उपयोग हम मानव के व्यवहार, इरादों, दृष्टिकोण, अनुभव आदि की समझ को विकसित करने के लिए करते हैं। इस तरह की जो Research होती है, this kind of research usually done to understand the topic in depth. तो एक तो इसका देखो अंडरस्टैंडिंग हुआ कीवर्ड, जहाँ पर अंडरस्टैंडिंग की बात आएगी, जहाँ पर भी इन डेप्थ स्टडी की बात आएगी, वो सब किसका पार्ट होगा, qualitative research का। It is an unstructured and exploratory technique. एक, एक हमारा क्या कीवर्ड हुआ, अनस्ट्रक्चर्ड। जो qualitative research होता है वो प्री प्लान्ड नहीं होता, वो अनस्ट्रक्चर्ड होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, एक्सप्लोरेटरी टेक्निक यूज़ की जाती है। एक्सप्लोरेटरी टेक्निक का क्या मतलब होता है, जब हम चीज़ों को खोजना चाहते हैं, उनके बारे में जानना चाहते हैं, किसी भी चीज़ के बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो हम उसको जानना चाहते हैं, उसको ज़्यादा से ज़्यादा इन डेप्थ अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, उसको हम कहते हैं एक्सप्लोरेशन, ठीक है। तो qualitative research में हम एक्सप्लोरेटरी टेक्निक का यूज़ करते हैं और ये एक टाइप की अनस्ट्रक्चर्ड होती है, यहाँ पर कुछ भी प्री प्लान्ड नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर हम बिहेवियर को स्टडी कर रहे हैं, इंटेंशन, एटीट्यूड को स्टडी कर रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं ह्यूमन बिहेवियर की, तो यहाँ अनस्ट्रक्चर्ड होता है, स्ट्रक्चर्ड नहीं होता। It is carried out by taking the interview. और देखो जो इंटरव्यू होता है वो भी अनस्ट्रक्चर्ड, यहाँ अनस्ट्रक्चर्ड की बात हो रही है ना, तो इंटरव्यू जो होगा वो कैसा होगा, ओपन एंडेड क्वेश्चंस होंगे और ऑब्जर्वेशन होगा, इन डेप्थ इंटरव्यू होगा, which are described in words also. यानी यहाँ पर क्या बात कहने की कोशिश की जा रही है, qualitative research में आप किस चीज़ का यूज़ करोगे, आप लोगों को ऑब्जर्व कर सकते हो Research करने के लिए, इंटरव्यू ले सकते हो उनका इन डेप्थ स्टडी करने के लिए, ओपन एंडेड क्वेश्चंस होंगे जिनसे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करने में मदद मिले। ये सारी चीज़ें किसका पार्ट होंगी, qualitative research का। तो अब आपको अच्छे से समझ आया कि qualitative research में हम करते क्या हैं। Qualitative research में हम अंडरस्टैंडिंग करते हैं ऐसे टॉपिक्स की, ऐसी चीज़ों की जिसके बारे में हम नहीं जानते, उनको एक्सप्लोर करते हैं। इसमें हम ऑब्जर्व कर सकते हैं लोगों को, उनका इंटरव्यू ले सकते हैं और इंटरव्यू में हम ओपन एंडेड क्वेश्चंस भी रख सकते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड वे में हम इंटरव्यू कंडक्ट करा सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं चीज़ों को। वो सब किसका पार्ट होगा, qualitative का। अब हम आगे देखते हैं Quantitative Research का क्या मतलब होता है। Quantitative research is a research strategy that focuses on quantifying the collection and analysis of data. यानी कि Quantitative Research, यहाँ पर भी आपको नाम से देखना है, यहाँ क्या लिख रहा है, क्वांटिटी। क्वांटिटी किसे कहते हैं, मात्रा को। यानी कि जो किसी भी चीज़ के बारे, जिस किस, जो किसी चीज़ की हमें क्वांटिटी बताता है, मात्रा बताता है। यहाँ पर नंबर्स का यूज़ होता है, यहाँ चीज़ों को हम डिस्कवर नहीं करते बल्कि हम प्रूव करते हैं। Quantitative research में जो हमारा डेटा होता है वो चीज़ों की क्वांटिटी बताता है।
Quantitative research is a research strategy that focuses on quantifying the collection and analysis of data. यानी कि डेटा का कलेक्शन और एनालिसिस जो होगा वो किस बेस पर होगा, उसमें चीज़ों को क्वांटिफाई किया जाएगा। It is formed from a deductive approach. और इसमें कौन सी अप्रोच फॉलो की जाएगी? Deductive approach. डिडक्टिव अप्रोच में हम क्या करते हैं, थ्योरी यानी कि जनरल से स्पेसिफिक की तरफ जाते हैं। यहाँ पर हमें चीज़ें पहले से ही पता होती हैं। qualitative research में क्या था, हमें चीज़ों का नहीं पता था तो हम उनको एक्सप्लोर कर रहे थे, ज़्यादा से ज़्यादा अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे थे। Quantitative research में पहले से ही हमें चीज़ों का पता होता है, बट हम वहाँ पर उनको प्रूव करने की कोशिश करते हैं, ना कि डिस्कवर करने की कोशिश करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर डिडक्टिव अप्रोच का यूज़ किया जाता है। Where emphasize is placed on the testing of theory, जहाँ पर हमारे पास पहले से ही थ्योरी है उसको हम या तो प्रूव करते हैं या टेस्ट करते हैं, इसीलिए इसको डिडक्टिव अप्रोच माना जाता है। As the results are accurately and precisely measured, यानी कि क्योंकि परिणाम जो होते हैं वो सटीक और सटीकता से मापे मापे जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्वांटिटी की बात हो रही है। This research method is also termed as empirical research, क्योंकि यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक्सपेरिमेंटल Research किसका पार्ट होता है? Quantitative research का। तो यहाँ हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। एक्सपेरिमेंट में हम क्या करते हैं, खुद करते हैं, लर्निंग बाय डूइंग होता है। एम्पीरिकल खुद अनुभव करते हैं, और इसीलिए Quantitative Research को हम एम्पीरिकल Research भी कहते हैं, अनुभवजन्य अनुसंधान। क्योंकि एक्सपीरियंस हम कैसे करते हैं, खुद करते हैं, खुद एक्सपीरियंस लेते हैं, खुद अनुभव करते हैं, इसीलिए इसको एम्पीरिकल Research भी कहा जाता है। This type of research is usually done by using, वहाँ पर हम क्या कर रहे थे, qualitative research में ऑब्जर्व कर रहे थे, इन डेप्थ इंटरव्यू ले रहे थे। यहाँ पर क्या होगा, जो सर्वेज हैं आपके वो Quantitative Research का पार्ट होंगे, एक्सपेरिमेंट जो होते हैं वो Quantitative Research का पार्ट होंगे, एंड सो ऑन। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कि Quantitative Research में क्या होगा, जैसे आपको जानना है, जैसे कि पॉपुलेशन के बारे में आपको जानना है कि इंडिया की पॉपुलेशन से रिलेटेड जो सेंसस के जो पॉपुलेशन को स्टडी करने के लिए जो सर्वे होते हैं ना, जो जनसंख्या जनसंख्या वृद्धि के बारे में जानने के लिए, जनसंख्या कितनी है, आबादी कितनी है हमारे देश की, उससे रिलेटेड जो सर्वेज होते हैं वो सब किसका पार्ट होंगे, Quantitative Research का। या एक और एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे आपको अगर पता करना है कि एन ई पी 2020 जो नई पॉलिसी आई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, तो उससे कितने परसेंट लोग सहमत हैं, तो यहाँ भी क्वांटिटी की बात आ गई। तो अगर उससे रिलेटेड आप सर्वे करते हो तो वो किसका पार्ट होगा, Quantitative Research का। वहीं Qualitative Research की अगर बात करें तो क्या होगा, जैसे कि आप इफेक्ट देखना चाहते हो योगा का, कि योगा का क्या इफेक्ट पड़ता है हमारी हेल्थ पर, या फिर हम जो फास्ट फूड खाते हैं उसका क्या निगेटिव इफेक्ट पड़ता है हमारी हेल्थ पर, वो सब चीज़ें क्या होंगी, वो होगा Qualitative Research का पार्ट। Quantitative Research में हम क्वांटिटी को मेज़र करते हैं, नंबर्स के फॉर्म में डेटा होता है और नंबर्स के फॉर्म में डेटा को एनालिसिस किया जाता है। ओके, अब आपको अच्छे से डिफरेंस समझ आ गया होगा। अब हम इसके मेन डिफरेंसेस के बारे में जानेंगे, साथ ही ये जानेंगे कि qualitative And quantitative research, इन दोनों ही Research में आप डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकते हो। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे डील करोगे। तो यहाँ पर हम कुछ चीज़ों को समझेंगे और ये आपके लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ये जो मैं अब आपको समझाने वाली हूँ। qualitative research में हमने क्या पढ़ा था? A method for developing better understanding of human and social sciences. यहाँ पर देखो अंडरस्टैंडिंग हमारा कीवर्ड था कि यहाँ पर हम अंडरस्टैंड करते हैं चीज़ों को, qualitative research में एक्सप्लोर करते हैं, जानने की समझने की कोशिश करते हैं, है ना, understanding of human and social sciences. लेकिन quantitative research में क्या होता है, ये एक मेथड है जो कि यूज़ होता है जनरेट करने के लिए न्यूमेरिकल डेटा को by using statistical and mathematical technique. यहाँ पर जो हमारा डेटा होता है वो न्यूमेरिकल फॉर्म में होता है, नंबर्स के फॉर्म में होता है, और उसका हम एनालिसिस कैसे करते हैं, स्टैटिस्टिकल एंड mathematical टेक्निक्स की हेल्प से हम उस डेटा को एनालाइज करते हैं, है ना। तो qualitative research में आ गया अंडरस्टैंडिंग, और यहाँ ये किससे रिलेटेड हो गया, ये स्टैटिस्टिकल टेक्निक से रिलेटेड हो गया हमारा quantitative research, क्योंकि नंबर्स की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है इट फॉलोज इंडक्टिव अप्रोच। यहाँ पर कौन सी अप्रोच फॉलो होती है, इंडक्टिव अप्रोच। क्यों? बिकॉज यहाँ पर मैंने आपको बताया कि हम चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, एग्जाम्पल से रूल की तरफ चलते हैं, एग्जाम्पल्स की हेल्प से हम चीज़ों को जानने की समझने की कोशिश करते हैं एंड देन हम थ्योरी पर आते हैं। इसीलिए यहाँ इंडक्टिव अप्रोच यूज़ होती है qualitative research में। Quantitative research में कौन सी अप्रोच फॉलो फॉलो होती है, डिडक्टिव अप्रोच, बिकॉज यहाँ पर हमें चीज़ों का पहले से पता है, हमें सब कुछ पता है, लेकिन हम उसको टेस्ट करने की या प्रूव करने की कोशिश करते हैं। और जहाँ पर भी हम थ्योरी से एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं, है ना, जनरल टू स्पेसिफिक की तरफ जाते हैं, वो हमारा होता है डिडक्टिव अप्रोच। तो कहीं पर भी अगर आपको डिडक्टिव अप्रोच से रिलेटेड अगर कुछ लिखा हुआ दिख जाए वो आएगा आपके क्वांटिटेटिव के अंदर, और अगर आपको इंडक्टिव वर्ड दिख जाए, जैसे कि एम्पीरिको इंडक्टिव Research कौन सी होती है, तो वो होगी qualitative. और वहीं आपसे अगर पूछा जाता है एम्पीरिको डिडक्टिव अप्रोच किसका पार्ट होगा, तो वो होगा क्वांटिटेटिव का पार्ट, है ना। तो अगला पॉइंट है इट एम्प्लॉयज सब्जेक्टिव अप्रोच। यहाँ पर कौन सी अप्रोच फॉलो होती है, सब्जेक्टिव अप्रोच। बट quantitative में कौन सी होगी, ऑब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव अप्रोच क्योंकि यहाँ पर ह्यूमन बिहेवियर से रिलेटेड बात हो रही है, सोशल साइंसेस से रिलेटेड बात हो रही है, इसीलिए यहाँ पर होगा सब्जेक्टिव अप्रोच। बट यहाँ ऑब्जेक्टिव अप्रोच होगा बिकॉज यहाँ पर कोई भी बायसनेस नहीं हो सकती, नो बायसनेस, क्योंकि यहाँ पर हर एक चीज़ नंबर्स के फॉर्म में होगी। तो पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिव अप्रोच को फॉलो किया जाता है quantitative research में। अगला पॉइंट है, ये जो हमारा qualitative research है ये आंसर करता है वाई को, क्यों, अगर कुछ है तो क्यों है, कैसे है, है ना। लेकिन quantitative research किसको आंसर करता है, व्हाट एंड व्हेन को, यानी कि क्या है और कब हुआ, यानी नंबर्स के फॉर्म में। जैसे कि एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे qualitative research में हम जानेंगे कि जो जंक फूड हैं वो ज़्यादा हानिकारक क्यों है हेल्दी फूड्स के मुकाबले, है ना। तो यहाँ आंसर किसका किया जा रहा है, क्यों का, ये होगा qualitative research. Quantitative research में आप क्या जानोगे कि जो भारत की जनसंख्या है उसमें कितने परसेंट लोग मेल हैं, कितने परसेंट लोग फीमेल हैं, कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, कितने परसेंट लोग जो हैं युवा हैं, यानी सिर्फ नंबर्स के फॉर्म में डेटा देना। What and when का आंसर, जिसमें कि जैसे कि व्हेन में क्या आ जाएगा, डेट्स आ जाएंगी, है ना, व्हाट में क्या आ जाएगा, नंबर्स आ जाएंगे, संख्या आ जाएगी, परसेंटेज आ जाएगी, वो होगा Quantitative का, है ना। तो I hope you understand. अगला पॉइंट देखते हैं, it has open ended questions. Qualitative research में आएगा ओपन एंडेड क्वेश्चंस का यूज़ होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, इंटरव्यूज़ का हम यूज़ करते हैं qualitative research में, और जो इन डेप्थ इंटरव्यू होते हैं उसमें ओपन एंडेड क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। लेकिन Quantitative Research में क्या होता है, हमने एग्जाम्पल समझा था ना कि सर्वे, सर्वे किस में आएगा, Quantitative Quantitative Research में। इसलिए यहाँ पर क्या होते हैं, Quantitative Research में यूज़ होता है क्लोज एंडेड क्वेश्चंस का। क्लोज एंडेड क्वेश्चंस मतलब मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चंस जो होते हैं वो, यहाँ पर जो है ओपन एंडेड क्वेश्चंस नहीं होंगे, यहाँ क्लोज एंडेड क्वेश्चंस होंगे। अगला जो पॉइंट है वो है नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। ये इस पर तो आप लोग स्टार बना लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Qualitative Research में हमेशा यूज़ किया जाता है नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टेक्निक का, बट Quantitative Research में यूज़ किया जाता है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टेक्निक का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग हमेशा याद रखना क्योंकि मल्टीपल टाइम्स इससे भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगला पॉइंट है its main objective is to engage and discover various ideas. यहाँ पर हम इंगेज होते हैं एंड डिस्कवर करते हैं अलग-अलग तरह के विचारों को। बट यहाँ क्वालिट-, Quantitative Research में क्या होता है, इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य है उस वो क्या है, to examine the cause and effect between variables. यहाँ पर हम वेरिएबल्स के आपस में बीच में जो रिलेशनशिप है कॉज एंड इफेक्ट का, उसका पता लगाते हैं। लेकिन Qualitative Research में हम चीज़ों को डिस्कवर करते हैं, यहाँ चीज़ें पहले से ही पता हैं बट जो वेरिएबल्स हैं उनके बीच कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप हम पता करते हैं, है ना। लास्ट वो अगला देखते हैं हम पॉइंट, जो Qualitative Research होती है उसकी फॉर्म कैसी होती है, उसकी अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म होती है। लेकिन Quantitative Research हमेशा स्ट्रक्चर्ड होती है और प्री प्लान्ड होती है। देखो जिन चीज़ों का हमें पता नहीं है, जिनको हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं तो वो अनस्ट्रक्चर्ड होगा क्योंकि हम जान रहे हैं उन चीज़ों को, वहाँ पर हम एक स्ट्रक्चर फॉलो नहीं कर सकते, हमें इन डेप्थ स्टडी करनी है। लेकिन Quantitative में स्ट्रक्चर्ड वे में हमें चीज़ों को पहले से पता है, हम सिर्फ उनको टेस्ट या प्रूव करने की कोशिश करते हैं, तो ये एक स्ट्रक्चर्ड वे में चलती है एंड प्री प्लान्ड होती है, है ना। यहाँ पर कुछ पहले से प्लानिंग नहीं होती Qualitative में।
राइट। तो अगला पॉइंट देखते हैं, रिजल्ट एक्सप्रेस्ड यूजिंग वर्ड्स। जो रिजल्ट है, जो परिणाम है, उनको हम किसकी फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं? वर्ड्स की फॉर्म में, शब्दों के रूप में हम रिजल्ट देते हैं। बट Quantitative Research में, Quantitative Research में हम क्या करेंगे? नंबर्स के फॉर्म में होगा हमारा जो भी रिजल्ट होगा, एकदम ऑब्जेक्टिव नंबर्स के फॉर्म में हमारा रिजल्ट होगा। qualitative में क्या होगा? शब्दों के रूप में हमारा रिजल्ट होगा। अगला पॉइंट है, यहाँ पर हम हर चीज़ की जो भी हम करने वाले हैं, जो भी Research हम कर रहे हैं, उसकी इन डेप्थ स्टडी करते हैं। लेकिन Quantitative Research में हम एक सुपरफिशियल लेवल पर स्टडी करते हैं। जैसे कि इन डेप्थ स्टडी में हम क्या जानेंगे कि जो इन डेप्थ स्टडी ये हो सकती है कि कोई भी अगर नई पॉलिसी आती है गवर्नमेंट की तो किस तरीके से इफ़ेक्ट डाल रही है लोगों पर, उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है लोगों पर, है ना। तो कैसे इफ़ेक्ट पड़ रहा है लोगों पर, उसके बारे में अगर हम जानेंगे तो वो होगी इन डेप्थ स्टडी। लेकिन अगर हम ये जानेंगे कि कितने परसेंट लोग हैं उस पॉलिसी से सहमत हैं और कितने परसेंट लोग हैं जो सहमत नहीं हैं, तो हमने सुपरफिशियल लेवल पर एक नंबर्स निकाल लिए बस कि इतने परसेंट लोग सहमत हैं और इतने परसेंट लोग सहमत नहीं हैं। बट वो सहमत क्यों नहीं है इसका पता हम लगाएंगे qualitative Research में जब हम इन डेप्थ स्टडी करेंगे। Okay, I hope this is clear. Last point है हमारा कि जो qualitative Research होती है, होती है उसका नेचर होता है एक्सप्लोरेटरी, लेकिन जो Quantitative Research है उसका नेचर होता है कंक्लूसिव, है ना। तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, I hope so. अब हम आगे देखते हैं कि Quantitative Research के कौन-कौन से टाइप्स हैं। सबसे पहले हम Quantitative Research देखेंगे तो आप लोग हमेशा याद रखना कि ये जो टाइप यहाँ पर लिखे हुए हैं, descriptive research, experimental research, quasi experimental research, ex post facto research, correlational research and survey, ये सारे ही Quantitative Research के टाइप्स हैं। इसके अलावा जितने भी Research होंगे वो कैसे होंगे, वो qualitative Research होंगे। डिस्क्रिप्टिव Research का कीवर्ड हम आगे इन सारे ही Research के टाइप्स को अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल आप लोग बस इतना समझ लीजिए कि qualitative Research में कौन से टाइप्स आएंगे एंड quantitative में कौन से टाइप आएंगे। डिस्क्रिप्टिव का कीवर्ड होता है what is, जिसमें कि जो है, जो इस वक्त हो रहा है, जो भी है उसको आप डिस्क्राइब कर देते हो, है ना। एक्सपेरिमेंटल, क्वासी, क्वासी एक्सपेरिमेंटल भी एक्सपेरिमेंटल Research का एक पार्ट होता है। ऐसे ही सर्वे Research, जो सेंसस, जो कि जनसंख्या से रिलेटेड जो सर्वेज होते हैं आपके, वो सब किसका पार्ट होंगे, Quantitative Research का, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं हम qualitative Research। जैसा मैंने आपको बताया कि जो Quantitative Research में हमने पढ़े उसके अलावा जितने भी होंगे वो qualitative Research का पार्ट होंगे। जैसे ethnographic research, narrative research. Narrative research का मतलब वो क्या होता है, कीवर्ड स्टोरी टेलिंग, जहाँ पर भी स्टोरी वर्ड आ जाएगा वो होगा आपका नैरेटिव Research, है ना। साथ साथ में मैं आपको कीवर्ड भी बताती रहती हूँ, जो चीज़ें मैंने अपनी प्रिपरेशन के दौरान फॉलो की थी, जिन चीज़ों को मैंने यूज़ किया था और मैंने कीवर्ड्स बनाए थे, वो मैं आप लोगों को भी बताती हूँ ताकि आपकी भी अच्छे से प्रिपरेशन हो सके और आपका भी फर्स्ट अटैम्प्ट में ही क्वालिफाई हो जाए ये एग्ज़ाम। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, because मैं अपना एक्सपीरियंस भी आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करती रहती हूँ और यहाँ पर आपसे किसी भी चीज़ का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है।
है ना। क्लिनिकल Research, केस स्टडी, ये सब किसका पार्ट होगा? qualitative Research का पार्ट होगा। इन सारी रिसर्चेस को हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। अब हम पहले हैं ये देख लेते हैं कि qualitative And quantitative Research से रिलेटेड किस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन लिखा गया है उसको आप ध्यान से पढ़िए। Which from the following are parts of the purpose of quantitative research. यहाँ किसकी बात हो रही है? Quantitative Research की बात हो रही है। तो जितने भी कीवर्ड्स मैंने अगर आपको बताए हैं और आपने अच्छे से समझे हैं तो आप इसका आंसर आराम से कर लोगे। अंडरस्टैंडिंग की बात हमने कहाँ की थी, याद करो। अंडरस्टैंडिंग की बात की थी हमने qualitative Research में, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। जहाँ भी ए लिखा हुआ है उसको काट दो, ना ही वन होगा ना ही टू होगा। थ्री एंड फोर में से कौन सा होगा? देखो बी दोनों में ही है, यानी कि discovery of relationship among variables. और यही हमने अभी पढ़ा कि वेरिएबल्स के बीच कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप हम कहाँ देखते हैं? Quantitative Research में, इसलिए ये तो हो जाएगा सही, है ना। बी के बाद डी भी देखो दोनों में है, डी दोनों में है, देखो डी कंफर्मेशन ऑफ हाइपोथेसिस, ये भी दोनों में ही होगा। हाइपोथेसिस को कंफर्म करते हैं हम किसकी मदद से? स्टेटिस्टिकल एनालिसिस की मदद से, है ना, जिसमें हम मैथमेटिकल टेक्निक भी यूज़ करते हैं। तो ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा, डी भी बिल्कुल सही हो गया। अब हमें ये देखना है कि सी होगा या ई होगा। तो हमेशा याद रखना कि Quantitative Research में जो हमारे रिजल्ट्स होते हैं हम उनको जनरलाइज कर सकते हैं दूसरी सिचुएशन में। तो ये हमेशा Quantitative Research से जुड़ा हुआ होता है, जनरलाइजेशन जो वर्ड होता है जिसको हिंदी में कहते हैं सामान्यीकरण, है ना। तो फिर ये भी सही हो जाएगा। तो हमारा सही आंसर क्या क्या निकल कर आया? बी, डी एंड ई, यानी ऑप्शन नंबर जो फोर है वो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अब इससे पहले मैं आंसर दिखाऊं आपको, पहले आप हिंदी में पढ़ लीजिए, वैसे तो मैंने बता ही दिया है आंसर। देखो, निम्नलिखित में से कौन मात्रात्मक अनुसंधान के उद्देश्य के भाग हैं। यहाँ पर आप हिंदी में भी अच्छे से पढ़ सकते हो, है ना। पॉज करके वीडियो को और उसके बाद भी आप अपना आंसर लगा सकते हो। यहाँ आंसर हमारा क्या आया था? B, D and E. Next question देखते हैं। Which of the following terms best indicates the intent of a qualitative research study. यहाँ पर पूछा गया है qualitative Research स्टडी, ना कि क्वांटिटेटिव, है ना। तो यहाँ पर qualitative Research की बात, बात हो रही है, तो qualitative Research में हम क्या करते हैं? एक्सप्लेन करते हैं, प्रिडिक्ट करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं या एस्टिमेट करते हैं, है ना। तो हमने अच्छे से समझा था कि qualitative Research में हम चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, इन डेप्थ स्टडी करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं। इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, एक्सप्लोरेशन। अगला क्वेश्चन है, which of the following represent the quantitative research methodology. यहाँ पर फिर से पूछा गया है Quantitative Research मेथोडोलॉजी के कौन-कौन से टाइप होंगे। First option is one to one interview, क्या इंटरव्यू होगा, survey research, focus group, correlational research या डिस्क्रिप्टिव Research. तो देखो इंटरव्यू की बात तो हमने की थी qualitative Research में, यहाँ बात हो रही है क्वांटिटेटिव की। इंटरव्यू तो बिल्कुल कट जाएगा, है ना, तो ए वाला उसे काट दीजिए। दूसरा है सर्वे Research, सर्वे Research की हमने बात की थी Quantitative में। मैंने आपको बताया था ना कि जो जनगणना होती है वो सब क्या है, वो सर्वे है, और वो किसका पार्ट है, Quantitative का। तो सर्वे तो हमारा होगा, बी तो होगा, यहाँ पर बी नहीं है, इसको भी काट दो। अब ये दो ऑप्शन बचते हैं हमारे पास। फोकस ग्रुप, जो फोकस ग्रुप होता है वो इंटरव्यू का एक टाइप ही है। Interview one to one interview में हम आमने सामने बैठकर इंटरव्यू करते हैं। फोकस ग्रुप में क्या होता है कि कुछ लोगों का एक ग्रुप होता है, उनसे क्वेश्चन आंसर किए जाते हैं किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पर। तो फोकस ग्रुप भी एक इंटरव्यू का पार्ट ही हुआ, तो फोकस ग्रुप भी नहीं होगा तो जो सी है उसको भी काट दीजिए, बस एक ही बचता है हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। क्योंकि कोरिलेशनल Research भी हमने Quantitative में पढ़ा था और डिस्क्रिप्टिव Research भी हमारे Quantitative Research का ही टाइप है, इसीलिए सही आंसर होगा बी डी एंड ई, यानी option number two will be the correct answer, B D and E, Quantitative Research. I hope आपको ये आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको आज की ये क्लास थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, आपको अच्छे से चीज़ें समझ आई हो, प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना चैनल को। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much and take care.